Hello students, welcome back to my class. तो प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे letterwriting करना। अब लेटर कई तरह के होते हैं, फॉर्मल लेटर होते हैं, informalletter होते हैं। formalletters के अंदर हम जो है एडिटर को पत्र लिखते हैं, किसी बिजनेस फर्म को लेटर लिखते हैं या किसी अधिकारी अथॉरिटीज़ को पत्र लिखते हैं। और informalletters में हम हमारे सगे संबंधियों को, रिलेटिव्स को, आ, पत्र लिखते हैं। आ, तो एक ऐसा कॉमन फॉर्मेट की हमको ज़रूरत पड़ती है। यदि एक फॉर्मेट हमारे पास हो तो शायद है कि हमको कभी लिखने में कोई परेशानी नहीं आए। तो यहाँ इस वीडियो में आपको एक ऐसा कॉमन फॉर्मेट बताऊंगा जिससे कि आपको कभी, चाहे वो लेटर फॉर्मल हो चाहे इनफॉर्मल हो, आप आसानी से उस लेटर में, आ, जो है किसी भी तरह का लेटर उसमें उस फॉर्मेट के द्वारा आप लिख सकते हैं। तो आइए प्यारे बच्चों, सबसे पहले क्या होता है कि किसी भी लेटर के अधिकतर एट पार्ट्स हो सकते हैं, अधिकतम एट पार्ट्स हो सकते हैं। जैसे पहला जो पार्ट है उसको हम कहते हैं सेंडर्स एड्रेस। सेंडर्स एड्रेस यानी सबसे पहले आपको ऊपर ही ऊपर अपनी पेज में लेफ़्ट साइड में आपको सेंडर्स एड्रेस लिखना पड़ता है, यानी लिखने वाले का पता। तो सबसे पहले पेज में बाईं तरफ आप लिखेंगे सेंडर्स एड्रेस, चाहे वो आप फॉर्मल लेटर लिख रहे हैं या informalletter लिख रहे हैं। उसके बाद में एक लाइन छोड़ करके आपको लिखनी है डेट, यानी जिस दिनांक को आप पत्र लिख रहे हैं उस दिनांक को आपको यहाँ पर अंकित करना है। तो ये दूसरा भाग किसी भी लेटर का होता है, चाहे वो फॉर्मल है या इनफॉर्मल है। सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस, उसके बाद में डेट, और जो थर्ड चीज़ आती है तो एक लाइन छोड़ करके यहाँ पर आप लिखेंगे receivers address. Receivers address, receivers address का मतलब है कि आप जिसको पत्र लिख रहे हैं, जिस व्यक्ति को या संस्था को, उसका एड्रेस आपको यहाँ पर लिखना है। तो सबसे तीसरे नंबर पर आ गया आपका रिसीवर्स एड्रेस। अब चौथा जो पार्ट होता है किसी लेटर का वो होता है सब्जेक्ट। तो यहाँ पर आप सब्जेक्ट लिखेंगे, सब्जेक्ट एक लाइन छोड़ करके आप सब्जेक्ट लिख दें, यानी किस विषय पर आप पत्र लिख रहे हैं वो आपको यहाँ पर लिखना है। और उसके बाद में जो अगला पार्ट है वो है संबोधन, यानी सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन यानी संबोधन।
यानी संबोधन में क्या है कि आप अलग-अलग व्यक्तियों को अलग-अलग तरह का सैल्यूट करते हैं। जैसे किसी अधिकारी को लिख रहे हैं तो आप सर या डियर सर करके लिखते हैं, और यदि आप किसी रिलेटिव्स को लिख रहे हैं तो my dear करके यहाँ पर लिखते हैं। और अगला जो महत्वपूर्ण भाग है वो होता है पत्र का मुख्य भाग, यानी एक लाइन छोड़ करके फिर आप यहाँ पर शुरू कर दें मेन पार्ट या main body of the letter, main body of the letter, main body of the letter. यानी अब ये पत्र का सबसे प्रमुख हिस्सा हो गया, यानी इसी में आपको अपने समाचार लिखने हैं, जो भी सूचना आपको अंकित करनी है, जिस विषय पर भी लिखा जा रहा है, तो ये सबसे महत्वपूर्ण भाग आपका हो गया यहाँ पर, और इसको हम कहते हैं main body of the letter. अगला जो पार्ट है आपका वो है सब्सक्रिप्शन, यानी आप यहाँ पर पत्र को ख़त्म करते हैं और कुछ सब्सक्रिप्शन में कुछ लाइन यहाँ पर डालते हैं, सब्सक्रिप्शन। तो ये आपका पत्र का हो गया सातवां भाग, यानी seventh part of a letter, किसी भी लेटर का सातवां भाग। और अंत में आप अपने करते हैं हस्ताक्षर यानी सिग्नेचर। ये सबसे लास्ट वाला पार्ट है किसी भी लेटर के फॉर्मेट का, सिग्नेचर। तो इस तरह प्यारे बच्चों किसी भी लेटर के इस तरह आठ पार्ट हो सकते हैं। आ, लेकिन इसमें क्या होता है कि जो हम रिलेटिव्स को, कहने का मतलब जो informalletter लिखते हैं उसमें कुछ चीज़ें नहीं लिखते, जैसे जैसे सब्जेक्ट नहीं लिखते तो सब्जेक्ट को हम नहीं लिखेंगे उसमें। इसके अलावा और क्या चीज़ नहीं लिखते उसमें, अधिकतर हम रिसीवर्स एड्रेस भी नहीं लिखते informalletters में। तो informalletter में ये दो चीज़ें कम हो जाती है, एक तो सब्जेक्ट और एक रिसीवर्स एड्रेस, तो उसके छः ही पार्ट रह जाते हैं। अब एक इसी के आधार पर हम एक लेटर लिखना भी सीखेंगे, formalletter भी लिखेंगे और informalletter भी लिखेंगे, जो अगले वीडियो में इसके ऊपर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए have a nice time, thank you very much for watching.